Hello everyone, welcome back to my channel competition with Mansi. तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हम कवर कर रहे थे रिवर्स ऑफ एमपी, तो आज इस ये हमारा लास्ट पार्ट होने वाला है जिसमें हम बहुत इंपॉर्टेंट drainage basin बेसिन्स को कवर करेंगे, जैसे कि Tapti Drainage Basin, गोदावरी और महानदी drainage basin. तो चलिए हम शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर हमारे सामने है Tapti Drainage Basin. तो इसमें हम पहले ये देखेंगे कि इस इसकी हिस्ट्री क्या है, यानी कि इसका एंशिएंट नेम क्या है। ताप्ती रिवर को पहले तापी या फिर पायोशिनी नदी के नाम से भी जाना जाता था। इसके अलावा जो इसके कुछ रिलीजियस बिलीफ्स यानी कि कुछ धार्मिक विश्वास है जिसके तहत इसको सूर्यपुत्री के नाम से भी जाना जाता है। जैसे कि सूर्य में भी ताप होता है तो ताप्ती नदी को भी उसी से रिलेट करके जाना जाता था, यानी कि इसको हम इंग्लिश में कह सकते हैं डॉटर ऑफ सन या फिर सैटर्न की सिस्टर। तो इसके अलावा इसका ओरिजिन कहाँ से होता है, तो ताप्ती नदी का ओरिजिन होता है कालीभीत की पहाड़ियों से, सतपुड़ा रेंजेस में बैतूल डिस्ट्रिक्ट के मुल्ताई रीजन से। तो ये बहुत खास है कि ये बैतूल डिस्ट्रिक्ट के मुल्ताई रीजन से जो है ये इसका ओरिजिन माना जाता है। इसके अलावा दोस्तों इसका कॉन्फ्लुएंस यानी कि मिलन ये कहाँ पर जाकर मिल जाती है, तो ये जो नदी है ये अरब सागर में जाकर मिलती है, लेकिन कहाँ से होती हुई मिलती है, तो गुजरात में सूरत के पास से ही खंबात की खाड़ी में गिरकर और फिर ये आखिरी में अरब सागर में मिल जाती है। क्योंकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट drainage basin है इसलिए हम इसकी लेंथ भी देखेंगे। तो इसकी जो लेंथ है वो टोटल है 725 किलोमीटर, यानी 725 किलोमीटर इसकी टोटल लेंथ है। और जो इंपॉर्टेंट प्लेसेस ये कवर करती है वो है मुल्ताई, बुरहानपुर, नेपानगर और सूरत, यानी कि ये इंदौर डिवीजन से होकर गुजरती है। इसके अलावा इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं जैसे कि पूर्णा, उतावली, ये इसकी मेजर ट्रिब्यूटरीज मानी जाती हैं। अब हम चलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की तरफ। तो ताप्ती रिवर जो है वो मध्य प्रदेश की सेकेंड रिवर है जो कि वेस्ट डायरेक्शन में फ्लो करती है। वेस्टर्न डायरेक्शन मतलब कि जैसे कि कोई रिवर है वो यहाँ से ओरिजिन हो रही है और जब वो इस डायरेक्शन में फ्लो करती है तो इसको हम वेस्टर्न डायरेक्शन मानेंगे। पहली कौन सी है? नर्मदा। नर्मदा रिवर भी वेस्टर्न डायरेक्शन में ही फ्लो करती है और उसी के साथ ताप्ती रिवर भी वेस्टर्न डायरेक्शन में फ्लो करती है। इसके अलावा जो ताप्ती रिवर है वो नर्मदा नदी की तरह ही रिफ्ट वैली बनाती है। रिफ्ट वैली का मतलब होता है घाटियों से होकर गुजरना, तो ये ताप्ती रिवर घाटियों से होकर गुजरती है और इसी के साथ ये एस्चुरी भी बनाती है। मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि एस्चुरी क्या होता है, या फिर बता देती हूँ कि एस्चुरी का मतलब होता है कि जब एक नदी ओशियन में मिलने से पहले अपने साथ जो उसके सेडिमेंट्स होते हैं यानी कि जो पदार्थ उसके अंदर होते हैं जैसे कि कंकड़ वगैरह, तो वो सब अपने आसपास बिना फैलाए सीधा डायरेक्ट जब ओशियन में मिल जाती है तो उसको हम कहते हैं एस्चुरी बनाना। तो दोस्तों I hope आपको Tapti River System समझ में आया होगा। चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। तो अब हम पढ़ेंगे Mahi drainage basin. Mahi river जो है वो हमारे यहाँ पर बहुत फेमस है। अब।
अब हम इसके बारे में जानते हैं। देखिए, माही रिवर का जो ओरिजिन है वो कहाँ से होता है? Minda village of Sardarpur Dhar district, यानी कि जो माही रिवर है वो धार जिले से होकर निकलती है, सरदारपुर गांव, सरदारपुर वाले एरिया से। और इसका मिलन कहाँ होता है? ये नदी भी गल्फ ऑफ खंबात यानी कि खंबात की खाड़ी में गुजरात से वडोदरा नाम की जगह से होती हुई निकलती है और वहाँ से जाकर खंबात की खाड़ी में मिल जाती है। कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस जो ये कवर करती है वो है धार, झाबुआ और वडोदरा। इसके अलावा अनस इसकी एक मेजर ट्रिब्यूटरी मानी जाती है और कुछ प्रोडक्ट प्रोजेक्ट्स हैं जैसे कि माही प्रोजेक्ट या फिर माही कैनाल, ये भी माही रिवर पर ही बने हुए हैं। अब कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं हम। तो माही नदी इकलौती ऐसी नदी है जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा को दो बार काटती है। और इसके अलावा ये माही नदी जो है ये भी रिफ्ट वैली यानी कि घाटियों से होकर ही बहती है। ये तीसरी ऐसी नदी है एमपी की जो वेस्टर्न डायरेक्शन में फ्लो करती है। अभी मैंने आपको बताया कि ताप्ती नदी भी वेस्टर्न डायरेक्शन में फ्लो करती है, नर्मदा भी, और इसी के साथ माही नदी भी वेस्टर्न डायरेक्शन में ही फ्लो करती है। इसके अलावा जो माही नदी है उसको ट्राइबल्स की गंगा यानी कि आदिवासियों की गंगा के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये जैसे कि आपने एरियाज देखे कि ये धार से निकलती हुई झाबुआ वाले एरिया से होकर निकलती है, तो वहीं पर ही ट्राइबल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, जिसकी वजह से इसे ट्राइबल्स की गंगा कहा जाता है। और वायु पुराण के अनुसार माही नदी को महती के नाम से भी जाना जाता है। तो आप ये नाम भी इसका याद रखिएगा। I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की तरफ चलते हैं। देखिए दोस्तों, ये हमारे सामने पूरा एक ग्लोब है जिसमें तीनों इंपॉर्टेंट जो लाइंस हैं वो हमें दिख रही हैं, जैसे कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कैप्रिकॉर्न। पूरे वर्ल्ड में तीन ऐसी नदियां हैं जो इन तीनों लाइंस को दो बार ट्वाइस कट करती हैं। मैं उन तीनों के नाम आपको बताती हूँ। देखिए, जैसे कि अभी हमने पढ़ा कि माही नदी जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है, यानी कि यहाँ से ऐसे निकलती हुई इस तरीके से वो काटती है। तो कौन सी नदी हो गई वो? माही नदी। माही नदी जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को काटती है। तो देखिए अब हम देखते हैं कि ये जैसे कि इक्वेटर है, तो इक्वेटर पे जो रिवर इसको दो बार कट करती है उसका नाम है कांगो। कांगो रिवर जो है वो इक्वेटर को टू टाइम्स कट करती है। इसके अलावा ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है इसको दो बार काटने वाली रिवर का नाम है लिम्पोपो। तो इसको याद करने की एक आसान सी ट्रिक है, उसका नाम है महाकाली। महाकाली, देखिए महाकाली। तो इसको आप कैसे याद रख सकते हैं? देखिए, महा से आ जाएगा माही जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है, का मतलब कांगो और ली मतलब लिम्पोपो। तो ये तीन ऐसी नदियां हैं पूरे वर्ल्ड में जो इन तीनों इसको काटती हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट बेसिन, drainage basin की तरफ, जिसका नाम है गोदावरी drainage basin. अब गोदावरी जो नदी है वो हमारे इंडिया की सेकेंड लार्जेस्ट रिवर है आफ्टर गंगा, जिसका कैचमेंट एरिया बहुत बड़ा है। इसके अलावा इसको दक्षिण की गंगा भी कहा जाता है। और ये जो नदी है ये बेसिकली हमारे एमपी से नहीं निकली है, लेकिन इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं इंपॉर्टेंट जो कि हमारे एमपी से निकलकर बाद में इस नदी में मिल जाती हैं, इसलिए हम इसको एमपी के रिवर सिस्टम में पढ़ते हैं। और इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो हैं वेनगंगा, वर्धा और पेंच। ये तीनों जो हैं वो हमारे एमपी से ही निकलती हैं और जाकर फिर गोदावरी में मिल जाती हैं। इसके अलावा गोदावरी जो है वो बूढ़ी गंगा के नाम से भी जानी जाती है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट फैक्ट की तरफ, यानी कि इसकी ट्रिब्यूटरीज की तरफ। तो इसकी सबसे इम्पॉर्टेंट जो ट्रिब्यूटरी है उसका नाम है पेंच रिवर। ये पेंच रिवर कहाँ से निकलती है? ये निकलती है छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से। अब हम इसे याद कैसे रखेंगे? देखिए, पेंच से हम पिन मान सकते हैं और पिन जो है उसको अगर हम कहीं पर भी लगाते हैं तो वहाँ से छेद हो जाता है, तो पिन से छेद यानी कि छिंदवाड़ा हम याद रख सकते हैं। इसके अलावा ये जाकर इसका कॉन्फ्लुएंस कहाँ होता है, तो देखिए एक और जैसे कि मैंने आपको बताया गोदावरी जो रिवर है उसकी ट्रिब्यूटरी है वेनगंगा। वेनगंगा की ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम है कन्हन रिवर। देखिए वेनगंगा जो रिवर है उसकी ट्रिब्यूटरी है कन्हन, उसमें जाकर मिलती है ये पेंच, यानी अल्टीमेटली पेंच रिवर मिलती है कन्हन में और कन्हन मिलती है वेनगंगा में, और वेनगंगा जाकर मिल जाती है गोदावरी में, इसलिए ये पूरा गोदावरी drainage basin का ही पार्ट है। और कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस यानी कि जैसे कि पेंच रिवर है तो वो पेंच नेशनल पार्क से होती हुई मध्य प्रदेश से गुजरती है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट रिवर की तरफ जिसका नाम है वेनगंगा रिवर। अब ये जो वेनगंगा रिवर है ये कहाँ से निकली है? ये निकली है पासरवाड़ा माउंटेन सियोनी डिस्ट्रिक्ट से। सियोनी डिस्ट्रिक्ट आपको याद होगा जबलपुर डिवीजन का पार्ट है ये। सियोनी डिस्ट्रिक्ट से वेनगंगा रिवर निकलती है और ये जाकर मिलती कहाँ है? ये मिलती है वर्धा रिवर में, यानी कि ये वेनगंगा जो है वो डायरेक्टली गोदावरी में नहीं मिलती, ये वर्धा नदी से जाकर मिलती है। और जहाँ पर वेनगंगा और वर्धा, जैसे कि आप मानिए वेनगंगा और ये वर्धा, ये जहाँ पर आकर मिलती हैं उस जगह को कहा जाता है प्राणहिता रिवर, यानी कि वो जो रिवर का कॉन्फ्लुएंस जो मिलता है तो वो एक सिंगल नदी का पार्ट फॉर्म ले लेती हैं और उसको हम कहते हैं प्राणहिता रिवर। तो ये कई बार पूछ लिया जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट देख लेते हैं हम। अपर वेनगंगा प्रोजेक्ट, जिसको हम संजय सरोवर प्रोजेक्ट के नाम से भी जानते हैं, जो बालाघाट और सियोनी के एरिया में आता है। और इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज जैसे कि बावनथड़ी, कान्हा, पेंच और बाग, ये कुछ इसकी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं।
अब हम फैक्ट देख लेते हैं कि वेनगंगा जो है ये इकलौती ऐसी अकेली रिवर है जो कि साउथ डायरेक्शन, हमारे स्टेट से साउथ डायरेक्शन में बहती है, जबकि इसके अलावा बाकी जितनी भी रिवर्स हैं वो सब नॉर्थ डायरेक्शन में ऊपर की तरफ जाती हैं और ये मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र इन दोनों स्टेट्स को कवर करती है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट वर्धा रिवर की तरफ। वर्धा रिवर का जो ओरिजिन है वो मुल्ताई बैतूल से माना जाता है, जहाँ से अभी हमने देखा था ताप्ती रिवर का भी ओरिजिन हुआ था मुल्ताई बैतूल से, वहीं से इस वर्धा रिवर का भी ओरिजिन माना जाता है और इसका कॉन्फ्लुएंस भी सेम वैनगंगा की तरफ ही मिलकर, उसी के साथ मिलकर होता है जिसको हम प्राणहिता के नाम से जानते हैं। तो आई होप आपको इतना सब कुछ समझ में आ रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर भी कर सकते हैं। तो अब हम चलते हैं हमारे लास्ट रिवर बेसिन की तरफ जिसका नाम है Mahanadi River basin. ये हमारे एमपी का सबसे स्मॉलेस्ट रिवर बेसिन है। इसके अलावा जब बाइफर्केशन हुआ था हमारे एमपी का, यानी कि जब हमारे मध्य प्रदेश का विभाजन हुआ था 2000 में, तो मेजर पोर्शन जो महानदी का है वो निकलकर छत्तीसगढ़ में चला गया था। इसकी वजह से आज हमें बहुत ज़्यादा एरिया इसका नहीं मिलता है या बहुत ज़्यादा इसका वाटर हमारे एमपी तक नहीं आता है। लेकिन इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज़ हैं जैसे कि गोदावरी की थी, इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज़ हैं जैसे कि हसदेव रिवर, ये जो है ये कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है जो कि Mahanadi River System का पार्ट है। और ये निकली कहाँ से है? ये अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट से होकर गुजरती है, जो कि सिर्फ 154 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया कवर करती है या उतना इसकी लेंथ है, इसलिए इसको हम एमपी के रिवर सिस्टम में पढ़ते हैं। तो आई होप आपको दोस्तों ये सबको समझ में आया होगा। मेरी वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो आप उसे लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you so much.